भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान rohit sharma दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में से एक है। मुंबई के लिए घरेलू क्रिकेट में खेलने वाले rohit sharma दाएं हाथ के सलामी बल्लेबाज और दाएं हाथ के ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं। हिटमैन के नाम से मशहूर rohit sharma के नाम कई बड़े रिकॉर्ड दर्ज है। 36 वर्षीय rohit sharma Indian Premier League में मुंबई इंडियंस की कप्तानी भी करते हैं। वे अब तक पाँच बार आईपीएल खिताब जीत चुके हैं। rohit sharma का जन्म 30 अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को बंसोड़, महाराष्ट्र के नागपुर में हुआ था। उनके पिता गुरुनाथ शर्मा ट्रांसपोर्ट फर्म में केयरटेकर थे। उनकी मां घरेलू महिला पूर्णिमा शर्मा विशाखापट्टनम में रहती है। विशाल शर्मा उनका एक छोटा भाई है। rohit sharma का बचपन बहुत कठिन था। रोहित का बचपन बोरीवली में दादा दादी के साथ बीता। पिता की कमाई के कारण वह सिर्फ दो दिन अपने माता पिता के घर नागपुर गया। रोहित को बचपन से ही क्रिकेट खेलना पसंद था। उनके चाचा ने उन्हें क्रिकेट क्लब में दाखिला करवाया था। rohit sharma के बेहतरीन प्रदर्शन देखकर वहां के कोच दिनेश लाड ने उन्हें स्कॉलरशिप दी। वह स्कूल क्रिकेट में भी खेलते थे, जहां एक मैच में उन्होंने शतक भी लगाया था। 18 साल की उम्र में उन्होंने देवधर ट्रॉफी में खेला था। रोहित ने 2015 में रितिका सजदेह से शादी रचाई। शादी के तीन साल बाद 2018 में उनकी एक बेटी समायरा हुई। rohit sharma का रंग है गोरा। rohit sharma के आंखों का रंग है हल्का भूरा। rohit sharma के बालों का रंग है काला। rohit sharma की लंबाई है पाँच फुट आठ इंच। rohit sharma का वजन है बहत्तर किलोग्राम। rohit sharma ने Our Lady Velankanni High School Mumbai में अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की। वे पढ़ने लिखने में बहुत होशियार नहीं थे। वे उनका मन खेलकूद में अधिक था। उन्होंने मुंबई के स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल स्कूल और जूनियर कॉलेज से बारहवीं तक पढ़ाई की। उन्होंने क्रिकेट को पूरा समय देने के लिए अधिक पढ़ाई नहीं की। rohit sharma ने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत बतौर ऑफ स्पिनर की थी, लेकिन उनके कोच दिनेश लाड ने उन्हें बल्लेबाजी पर अधिक फोकस करने की सलाह दी। उसके बाद रोहित ने अपनी बल्लेबाजी पर बहुत मेहनत की और एक मैच में पहली बार ओपनिंग करते हुए अपना पहला शतक जड़ा। स्कूल और क्रिकेट एकेडमी में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद रोहित को घरेलू क्रिकेट खेलने का मौका मिला। 2005 में rohit sharma ने सेंट्रल जोन के खिलाफ देवधर ट्रॉफी में ग्वालियर में वेस्ट जोन की ओर से खेलते हुए अपने घरेलू क्रिकेट करियर की शुरुआत की, लेकिन रोहित उस मैच में कुछ खास नहीं कर पाए। हालांकि उन्होंने अपने अगले ही मैच में नॉर्थ जोन के खिलाफ 142 रनों की शानदार पारी खेली। वे सुर्खियों में आ गए और इस पारी ने उन्हें आत्मविश्वास दिया। देवधर ट्रॉफी में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद rohit sharma को अबू धाबी में चैंपियंस ट्रॉफी के लिए 30 सदस्यीय भारतीय टीम में चुना गया, लेकिन रोहित को यहां खेलने का मौका नहीं मिला। rohit sharma ने फिर रणजी ट्रॉफी खेली और बाद में N K P self challenge trophy में भी चुने गए।
लिस्ट ए क्रिकेट के बाद rohit sharma ने जुलाई 2006 में डार्विन में भारत ए के लिए न्यूजीलैंड ए के खिलाफ फर्स्ट क्लास क्रिकेट की शुरुआत की। 2006 में मुंबई क्रिकेट टीम के लिए रणजी ट्रॉफी की शुरुआत की। उस समय उन्होंने गुजरात के खिलाफ दोहरा शतक 205 रन और बंगाल के खिलाफ फाइनल में अर्धशतक जड़कर चयनकर्ताओं को प्रभावित किया। 2014 में रोहित के लगातार अच्छे प्रदर्शन को देखते हुए मुंबई रणजी टीम का कप्तान बनाया गया। घरेलू क्रिकेट में शानदार प्रदर्शन के बाद rohit sharma को जल्दी ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में खेलने का मौका भी मिल गया। rohit sharma ने 23 जून 2007 को आयरलैंड के खिलाफ अपना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट डेब्यू किया था। हालाँकि उस मैच में उन्हें बल्लेबाजी नहीं मिली। 19 सितंबर 2007 को उन्होंने अपना पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच इंग्लैंड के खिलाफ खेला। 20 सितंबर 2007 को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ ICC T twenty world cup match में उन्होंने 40 गेंदों पर 50 रन बनाकर भारतीय टीम को मैच जीतने और सेमीफाइनल में पहुँचने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। रोहित इस पारी के लिए मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने 16 गेंदों पर 30 रन बनाए। हालाँकि rohit sharma को वनडे क्रिकेट खेलते समय कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ा, इसीलिए सुरेश रैना ने मध्य क्रम में जगह बना ली, लेकिन रोहित ने हार नहीं मानी और दिसंबर 2009 में रणजी ट्रॉफी में एक मैच में तिहरा शतक लगाकर चयनकर्ताओं को सोचने पर मजबूर कर दिया। बाद में वे बांग्लादेश के खिलाफ त्रिकोणीय श्रृंखला के लिए वनडे टीम में चुने गए, लेकिन वे पाँच मैचों की श्रृंखला में से किसी में भी नहीं खेले। 2010 में जिम्बाब्वे के खिलाफ रोहित ने अपना पहला वनडे शतक बनाया था। उन्होंने उस मैच में 114 रनों की पारी खेली थी। इसके बाद 2010 में श्रीलंका के खिलाफ त्रिकोणीय श्रृंखला में एक और शतक जड़ा। इस मैच में रोहित ने 110 रन बनाए। इसके बावजूद 2011 क्रिकेट विश्व कप में रोहित को नहीं चुना गया था। 2011 में rohit sharma को सुरेश रैना की अगुवाई में वेस्टइंडीज दौरे पर जाने वाली भारतीय टीम में चुन लिया गया। उस समय टीम में कई दिग्गजों को आराम दिया गया था, जिसमें सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और और वीरेंद्र सहवाग भी शामिल थे। पूरी सीरीज में rohit sharma ने बेहतरीन प्रदर्शन किया और पहली बार वनडे में मैन ऑफ द सीरीज का अवार्ड जीता। 2013 चैंपियन ट्रॉफी में सचिन सहवाग के जाने के बाद रोहित को शिखर धवन के साथ ओपनिंग करने का मौका मिला। इस सलामी जोड़ी ने अच्छा प्रदर्शन किया और 2013 में भारत को चैंपियन ट्रॉफी जिताई। rohit sharma का उत्कृष्ट प्रदर्शन जारी रहा और फिर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दोहरा शतक लगाया, जिसमें उन्होंने 16 छक्के जड़े।
जिसमें उन्होंने 16 छक्के जड़े, जो एक विश्व रिकॉर्ड था। वहीं 6 नवंबर 2013 को rohit sharma ने वेस्टइंडीज के खिलाफ अपने टेस्ट करियर की शुरुआत की। उन्होंने कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान पर वेस्टइंडीज के खिलाफ अपने पहले मैच में 177 रनों की पारी खेली। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम पर फिर से नाबाद 111 रन बनाए। इससे rohit sharma सौरव गांगुली और अजहरुद्दीन के बाद तीसरे टेस्ट मैच में शतक जड़ने वाले खिलाड़ी बन गए। अगले साल श्रीलंका के खिलाफ ईडन गार्डन्स में rohit sharma ने दो रन की पारी खेलकर खेल जगत को हैरान कर दिया। rohit sharma ने वनडे इंटरनेशनल में 250 से ज़्यादा रन बनाए और दो बार दोहरा शतक ठोका था। 2015 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ धर्मशाला में रोहित ने 106 रनों की पारी खेली। rohit sharma ने इस तरह क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में शतक लगाने वाले भारत के पहले और दुनिया के दूसरे खिलाड़ी बन गए। तीन वनडे मैचों में एकमात्र दोहरे शतक लगाने वाले बल्लेबाज rohit sharma हैं। rohit sharma ने आईपीएल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। 2008 में रोहित ने आईपीएल में अपने करियर की शुरुआत की। डेक्कन चार्जर्स ने उन्हें सात लाख पचास हजार डॉलर में खरीदा था। 2008 आईपीएल में रोहित ने सर्वाधिक 404 रन बनाए थे। छत्तीस पॉइंट बहत्तर की औसत से 2011 में मुंबई इंडियंस ने rohit sharma को 20 लाख रुपए में अपनी टीम में लिया। रोहित की कप्तानी में मुंबई इंडियंस ने 2013, 2015, 2017, 2019 और 2020 में पांच बार आईपीएल जीता है। मुंबई इंडियंस ने rohit sharma को आईपीएल 2030 के सीजन में 16 करोड़ रुपए देकर टीम का कप्तान बनाए रखा है। rohit sharma का अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू वनडे डेब्यू 23 जून 2007 को आयरलैंड के खिलाफ, टेस्ट डेब्यू 6 नवंबर 2013 वेस्टइंडीज के खिलाफ, टी ट्वेंटी डेब्यू 19 सितंबर 2007 इंग्लैंड के खिलाफ। rohit sharma के फेवरेट क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर और Virender Sehwag. Favourite heroine Kareena Kapoor, Vidya Balan, Deepika Padukone. Favourite hero Hrithik Roshan, Akshay Kumar, Saif Ali Khan. Favourite film Hera Pheri, Border, जो जीता वही सिकंदर। फेवरेट खाना आलू परांठा, चाइनीज फूड, अंडे। फेवरेट गाड़ी एस्टन मार्टिन। टीम के खिलाफ खेलना पसंद पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया। भारतीय कप्तान rohit sharma को करीब 30 कंपनियों ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया हुआ है, जिनमें से कुछ के नाम हैं Jio cinema, ITLF finance, doctor trust, La Liga, Notice com, sports eyewear brand Oakley, Glenmark pharma.
rohit sharma के अवार्ड 2015 में अर्जुन पुरस्कार, 2020 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, 2019 में ICC ODI player of the year, 2020 में आईसीसी मेंस ओडीआई और T twenty cricketer of the decade awards के लिए नामांकित, 2021 में ICC men's test team of the year. Team India के हिटमैन rohit sharma अपनी बल्लेबाजी के अलावा अपनी लव लाइफ को लेकर भी काफ़ी मशहूर है। शादी से पहले रोहित का नाम तीन लड़कियों के साथ जुड़ चुका है। सोफिया हयात। rohit sharma ने शादी से पहले बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपने बोल्ड अंदाज के लिए पहचानने वाली एक्ट्रेस मॉडल सोफिया हयात को डेट किया था। 2012 में सोफिया ने खुद ट्विटर पर बताया कि वह एक दूसरे को डेट कर रहे थे, लेकिन उनका संबंध बाद में टूट गया और दोनों अलग हो गए। दो और लड़कियों के साथ rohit sharma के अफेयर्स की भी चर्चा रही थी। ग्यारहवीं क्लास में रोहित ने एक लड़की को अपना दिल दे दिया था। रोहित ने उस लड़की को प्रपोज भी किया था, लेकिन स्कूल के बाद रिलेशन खत्म हो गया। वहीं वहीं rohit sharma ने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत में हैदराबाद की एक लड़की के साथ भी रिलेशन में रहे। वह उनकी फैमिली फ्रेंड भी थी। दोनों इस रिश्ते को लेकर काफ़ी सीरियस थे, लेकिन यह रिश्ता भी कुछ समय बाद खत्म हो गया। rohit sharma की शादी 2015 में रितिका सजदेह से हुई। रितिका रोहित की स्पोर्ट्स मैनेजर के तौर पर काम करती थी। उसी दौरान दोनों दोस्त बन गए और फिर प्यार हो गया। दोनों ने लगभग छः साल तक डेट की और फिर शादी करने का निर्णय लिया। रोहित ने बोरीवली स्पोर्ट्स क्लब ग्राउंड में रितिका को प्रपोज किया था, जहां से उन्होंने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत की थी। रोहित और रितिका ने 13 दिसंबर 2015 को शादी की थी। रितिका ने शादी के तीन साल बाद 2018 को एक बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम सायरा शर्मा है। टीम इंडिया के नियमित कप्तान rohit sharma बीसीसीआई के ग्रेड ए प्लस कॉन्ट्रैक्ट में शामिल हैं, जिसमें उन्हें प्रति वर्ष सात करोड़ रुपए की कमाई होती है। rohit sharma को एक वनडे मैच के लिए तीन लाख रुपए की मैच फीस मिलती है, जबकि टी ट्वेंटी जबकि टी ट्वेंटी मैच में उन्हें वन पॉइंट पाँच लाख और टेस्ट मैच में पाँच लाख मिलते हैं। वहीं उन्हें आईपीएल में मुंबई इंडियंस से सोलह करोड़ रुपए मिलते हैं। rohit sharma के पास वर्ली मुंबई में एक चार बी एच के अपार्टमेंट है, जिसकी कीमत लगभग तीस करोड़ रुपए है। उनके पास लोनावाला में पाँच पॉइंट पच्चीस करोड़ का घर था। इन सब के अलावा rohit sharma के पास लगभग सात करोड़ रुपए की Hayabusa bike, Lamborghini Urus, Mercedes Benz G L S तीन सौ पचास डी और टोयोटा सुजुकी है। rohit sharma एक अत्यंत गरीब परिवार से आते थे। उनके पिता ट्रांसपोर्ट में काम करते थे और उनकी माता एक हाउसवाइफ हैं।
rohit sharma के पिता की कम आय होने के कारण वह अपने दादाजी और चाचा के साथ रहते थे। वह हफ्ते केवल दो दिन माता-पिता से मिलने जाया करते थे। rohit sharma के अंकल और कुछ अन्य लोगों ने 1999 में उन्हें क्रिकेट क्लब ज्वाइन करने में आर्थिक मदद की। rohit sharma ने अपने करियर बतौर ऑफ स्पिनर शुरू किया था, लेकिन उनके कोच दिनेश लाड ने उन्हें बताया कि उनमें बल्लेबाजी की क्षमता है। आंध्र प्रदेश में ननिहाल होने के कारण rohit sharma को हिंदी, अंग्रेजी, मराठी और तेलुगु सब भाषाओं में अच्छी पकड़ है। rohit sharma को अंडे बहुत पसंद है, लेकिन वह घर पर पूरी तरह से शाकाहारी है। rohit sharma T twenty cricket में शतक लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी थे। 2006 और 7 से Syed Mushtaq Ali T twenty tournament में मुंबई की ओर से खेलते हुए रोहित ने यह कारनामा किया था। उनका स्कोर 45 गेंदों में 13 चौके और 5 छक्कों की मदद से 101 रन था। rohit sharma वनडे क्रिकेट में छह बार से 150 प्लस स्कोर बनाने वाले बल्लेबाज हैं। rohit sharma पहले ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों में तीन तीन शतक लगाए हैं। rohit sharma Manchester United club के बड़े प्रशंसक हैं और फुटबॉल को बहुत पसंद करते हैं। rohit sharma पूर्व भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग के बहुत बड़े फैन हैं। वे बचपन में एक बार स्कूल बंक कर वीरेंद्र सहवाग की बल्लेबाजी देखने गए थे। यदि rohit sharma आज क्रिकेटर नहीं होते तो वह रियल एस्टेट बैंकर होते। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर और भारतीय कप्तान rohit sharma के नाम विश्व कप में सबसे ज़्यादा शतक लगाने का रिकॉर्ड दर्ज है। दोनों ने विश्व कप में छह छह सेंचुरी ठोकी है। rohit sharma इस वर्ल्ड कप एक और शतक जड़कर ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर सकते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी प्रारूपों में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड वेस्टइंडीज के दिग्गज बल्लेबाज क्रिस गेल के नाम है। यूनिवर्स बॉस ने चार सौ तिरासी मैचों में पाँच सौ तिरपन छक्के जड़े हैं। इस मामले में दूसरे नंबर पर हिटमैन rohit sharma हैं, जो तीनों फॉर्मेट में चार सौ छियासी मैचों में 545 छक्के लगा चुके हैं। रोहित जल्द ही इस बड़े रिकॉर्ड को तोड़ सकते हैं। भारतीय कप्तान rohit sharma वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने के सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को तोड़ सकते हैं। वनडे विश्व कप में सर्वाधिक छक्कों का रिकॉर्ड क्रिस गेल के नाम है, जिन्होंने पाँच विश्व कप मैचों में सर्वाधिक उनचास छक्के लगाए हैं। वहीं भारतीय खिलाड़ियों की बात करें तो सचिन तेंदुलकर और सौरव गांगुली वर्तमान में क्रमशः सत्ताईस और उनतीस छक्कों के साथ सातवें और नौवें स्थान पर हैं। rohit sharma इन दोनों दिग्गज बल्लेबाजों को पीछे छोड़ सकते हैं और विश्व कप में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले भारतीय क्रिकेटर बन सकते हैं। उन्होंने अब तक दो वनडे विश्व कप 2015 और 2019 खेले हैं, जिसमें उन्होंने 17 मैचों में तेईस छक्के लगाए हैं। 2020 से 2021 में जब भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया दौरे पर गई थी, तब rohit sharma का नाम काफ़ी चर्चा में रहा था। चोट के कारण पहले दो मैचों से बाहर रहे rohit sharma तीसरे मैच से पहले विवादों में घिर गए थे। दरअसल नवलदीप सिंह के नाम के एक फैन ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया था, जिसमें rohit sharma, ऋषभ पंत, शुभमन गिल, पृथ्वी शॉ और नवदीप सैनी को मेलबर्न के एक रेस्टोरेंट के अंदर खाना खाते हुए देखा जाने का दावा किया गया था। वीडियो वायरल होने के बाद इन खिलाड़ियों पर बायो बबल का उल्लंघन का आरोप भी लगा था, जिस पर बीसीसीआई ने तुरंत कार्रवाई भी की थी। 2019 विश्व कप में rohit sharma ने शानदार प्रदर्शन किया था। विश्व कप में उन्होंने छह शतक लगाकर सचिन तेंदुलकर के विश्व रिकॉर्ड की बराबरी कर ली थी। बाद में रोहित ने वेस्टइंडीज के खिलाफ टी ट्वेंटी श्रृंखला में भी अच्छी शुरुआत की और पहले दो मैचों में सतासठ रन बनाए, लेकिन विराट कोहली ने उन्हें आखिरी मैच में आराम देकर के एल राहुल को जगह दी। हालांकि रोहित ने टेस्ट मैच में पहले वार्म अप मैच में भी अच्छा प्रदर्शन किया और अड़सठ रन की पारी खेली, जबकि राहुल ने छत्तीस रन बनाए। इसके बावजूद दोनों टेस्ट में rohit sharma की जगह के एल राहुल को मौका मिला। राहुल दोनों मैचों में फ्लॉप रहे, जिससे रोहित शायद खुश नहीं थे। बाद में रोहित ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट लाइक की, जिसमें के एल राहुल को ओवररेटेड बताया गया था। साल 2018 में भारतीय टीम ने इंग्लैंड दौरा किया था, तब अनुष्का शर्मा का नाम चर्चा में था। विराट कोहली की पत्नी अनुष्का को भी टीम इंडिया और सपोर्ट स्टाफ के साथ लंदन में भारत के उच्चायुक्त के दौरे पर देखा गया, जिसकी सोशल मीडिया पर बहुत आलोचना हुई, क्योंकि क्योंकि यह टीम के लिए था ना कि परिवार के लिए। हालांकि उस समय rohit sharma टीम में नहीं थे, लेकिन उन्होंने एक फैंस के ट्वीट को लाइक किया, जिसमें उन्होंने अनुष्का की आलोचना करते हुए कहा कि अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग नियम हैं। मैं आशा करती हूँ कि आपको rohit sharma की जीवनी पसंद आई होगी।